हेलो दोस्तों, स्वागत है abhimanu IAS के इस मंच पे। मैं सनी भोसले, आपका मैथ्स का टीचर, आपका क्वांट का टीचर। सो क्या आपने वो अभ्यास शुरू किया जो आपको हरियाणा सिविल सर्विस यानी HCS 2024 में एक अच्छे मुकाम पर लेके जाएगा, जो इजीली आपको क्रैक करवाएगा प्रीलिम्स? क्या आप लोगों ने उस तैयारी को शुरू किया? अगर नहीं किया तो सही समय है, अभी भी आप उस तैयारी को शुरू कर सकते हैं। कैसे? चलिए आज का हमारा टॉपिक है Time & Distance. देखिए अगर मैं बात करूं 41 प्लस सिलेक्शंस इन 2021, 41 प्लस याद रखिए 2022 में 27 से ज़्यादा सिलेक्शंस, और टोटल आपको पता है 60 से 62 बच्चों को ही बुलाया गया था या 60 से 62 बच्चों की सिलेक्शन हुई है। क्लियर है? तो 2022 में 27 प्लस। ये है HCS Prelims Fast Track Batch जो आपका लाइव बैच रहने वाला है, और इसकी फीस है ओनली ऑन सिर्फ 35,000। Valid offer valid before batch start. Clear? 75 days का कोर्स है। इसके साथ क्या मिलने वाला देखो आपको। चलिए अगर हम बात करें इसमें आपको मिलेगा क्या, ये आपके पास ऑनलाइन क्लासेस हैं, आपके पास ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में अवेलेबल है। आपको CSAT क्लासेस मिल रही है, पीडीएफ नोट्स मिल रहे हैं, आपको टेस्ट सीरीज मिल रही है, और इसमें आपको डेडिकेटेड मेंटरशिप मिल रही है। Online offline batches are available. Clear? तो प्लीज़ इस बैच को अवेल कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके आने वाले भविष्य के लिए। क्लियर? तो आज का बेटा हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, Time & Distance. तो क्या Time & Distance? देखो Time & Distance के दो दो क्वेश्चन हर बार आए पिछले 2-3 साल में, तो थोड़ा सा बेसिक्स बताऊंगा, उसके बाद फिर हम आगे इसके क्वेश्चंस को करेंगे। देखो मेरे पास डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस होता है मेरे पास speed into of time. Clear? मेरे पास डिस्टेंस क्या होता है, speed into of time. Distance speed into time. देखो अगर डिस्टेंस मेरे पास किलोमीटर में तो स्पीड किसमें होगी, किलोमीटर पर आवर में, और टाइम किसमें होगा, आवर्स में। दो छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना आपने। अगर डिस्टेंस मेरा मीटर्स में है तो स्पीड किसमें होगी, मीटर पर सेकंड में, और टाइम किसमें होगा, सेकंड्स में। ये छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना है क्योंकि डायमेंशन लेस कुछ भी नहीं है, इसके तीनों चीज़ों की एक प्रॉपर आपके पास है, तो उसका आपने डायमेंशन का ध्यान रखना है। क्लियर? तो चलिए चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। चलिए, टू ट्रेन आर मूविंग, ये आपके पास HCS 2022 का क्वेश्चन है। Two train are moving in opposite directions, fast train is 150 metre long and its speed is 40 kilometre per hour and length of second train is 170 metre and it crosses, if they crosses each other in 4 second, what is the speed of the second train? देखो आपके पास दो कंडीशंस होती है, पहले कंडीशंस को समझो इस क्वेश्चन में। देखो एक ट्रेन सपोज करो यहाँ से जा रही है, एक ट्रेन यहाँ से आ रही है, ये कंडीशन 1 हुई, ये कौन सी डायरेक्शन है, ये आपके पास ऑपोजिट डायरेक्शन। ऑपोजिट डायरेक्शन में टोटल लेंथ जो होगी मेरे पास वो क्या होगी, train one plus train two, clear. और रिलेटिव वेलोसिटी से लिखूंगा डेल्टा एस से, वो कितनी होगी, speed of one plus speed of two. मैं मान के चलता हूँ speed of one is greater than speed of two, दोनों केसेस के लिए, क्लियर। ये ऑपोजिट था। अगर मैं सेम केस की बात करूं ट्रेन वन ट्रेन टू की, देखो टोटल लेंथ जो है इसमें भी क्या रहेगी, train one plus train two, बस यहाँ पे डेल्टा जो होगा ना speed of one minus of speed of two. इस तरह के दो क्वेश्चन आए और रिलेटिव वेलोसिटी के, इसलिए मैंने थोड़ा कॉन्सेप्ट भी आपको बता दिया कि आपको इजीली आप देख सको इसको, क्लियर। तो ये मेरे पास बेसिक कॉन्सेप्ट है जो मैं इस क्वेश्चन में यूज करने वाला हूँ, क्लियर। चलिए <coughs> चलिए बेटा देखो अब क्या कहते हैं, two train are moving in opposite direction. First train is, देखो length of train one is 150 metre long and speed of one is कितना, 40 kilometre per hour, clear. And length of second train, length of train two is कितना, 170 metre and they crosses each other. मतलब मैंने माना speed of train two is x kilometre per hour. याद रखिए इसकी यूनिट्स और सॉरी मीटर पर सेकंड में आएगा ये। देखो ये किसमें दिया, किलोमीटर पर आवर ना, तो उसको किलोमीटर पर आवर में ले लो, फिर मैं इसको चेंज कर दूंगा, क्योंकि जब मैं kilometre per hour to metre per second जाता हूँ तो कितना पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करता हूँ, और जब मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर हूँ तो अठारह बटे पाँच। ये छोटी सी चीज़ है, इसको प्लीज़ ध्यान रखिएगा, काफ़ी जगह क्वेश्चन में काम आने वाली है आपको, क्लियर। तो देखो मेरे पास सबसे पहले डिस्टेंस कितना होगा, डिस्टेंस होगा 150 प्लस 170 यानी कितना 320 मीटर। मैंने आपको भी बताया था कि distance is relative velocity into time होगा, ये बताया था अभी मैंने, ठीक है। <coughs> जहां वहाँ अपना वेलोसिटी थी, अभी जब दो की बात होगी मूविंग ऑब्जेक्ट्स की तो मैं रिलेटिव वेलोसिटी की बात करूंगा। डिस्टेंस कितना होगा 320। देखो पहले की स्पीड कितनी है 40, दूसरे की कितनी है एक्स, और इसको मैं करूंगा पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई, बिकॉज मेरे पास क्या आ गया ये दोनों की दोनों स्पीड किलोमीटर पर आवर्स में मेरे को दी हुई है, या तो मीटर पर सेकंड में चेंज कर लो, बट एंड में मेरे को जो आंसर दिए सारे के सारे वो किसमें देखो kilometre per hour, kilometre hour, kilometre per hour and kilometre per hour. तो अगर इसको शुरू में ही आप किलोमीटर पर आवर लेके चलोगे तो एक्स की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी आपकी किलोमीटर पर आवर, तो ईजी आंसर होगा, क्लियर। इंटू और क्या दिया मुझे चार सेकेंड्स <laughs> भाई चार दिया, क्लियर। देखो देखो पाँच चौके बीस तो सोलह, तो सोलह गुना अठारह इज इक्वल टू कितना चालीस प्लस एक्स, तो सोलह गुना सोलह कितना हो भाई दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन प्लस बत्तीस देखो कितना है बत्तीस, टू एट्टी एट, यानी two eighty eight is equal to forty plus x. तो एक्स कितना आ गया आपके पास? Two eighty eight minus forty यानी कितना? Two forty eight. Option number A is the right one. Clear? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है इस क्वेश्चन का। क्लियर? चलिए जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जा रहे हैं। होपफुली समझ आया होगा, इजी क्वेश्चन था, बट मैंने कोशिश की है कि विद लॉजिक आपको ये क्वेश्चन बताऊं मैं। ठीक है बच्चों, चलिए <coughs> चलिए ये भी आपके HCS 2022 का क्वेश्चन है। A man covers a distance of 1400 kilometre in 80 days, resting 10 hours a day. मतलब एक दिन में उसने 10 घंटे का भाई आराम लिया। If he rested for 16 hours a day, अगर वो 16 घंटे का रेस्ट लेता है, and walks at 2.5 times the previous speed, और जो पिछली स्पीड है उससे क्या चलता है, ढाई गुना जल्दी चलता है, मतलब ढाई गुना ज़्यादा तेज चलता है। Then in how many days will he covers thousand kilometre. तो 1000 किलोमीटर को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो जितना छोटा क्वेश्चन उतना ज़्यादा उलझा हुआ क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में बहुत कुछ दिया हुआ है। देखो मेरी बात सुनो, सबसे पहले डिस्टेंस क्या हुआ मेरे पास, स्पीड इनटू टाइम, ठीक है। सो 1400। अब टाइम क्या दिया है, देखो उसने क्या बोला भाई, 80 दिन, एक दिन की बात करूं तो रेस्टेड फॉर एक घंटे, एक दिन में कितने घंटे भाई, 24 घंटे। In eighty day resting 10 hours a day, मतलब एक दिन में 14 घंटे काम कर रहा है, तो भाई 80 दिन में कितना करेगा, क्या 80 गुना 14 घंटे काम करेगा वो? क्योंकि सबसे पहले मुझे स्पीड निकालनी है, अगर मैं स्पीड ना निकाल पाया तो मैं अगले वाले केस को ले ही नहीं पाऊंगा। ध्यान रखिए इस चीज को प्लीज। क्लियर? तो ये कितना 1400 इज इक्वल टू कितना, 14 इंटू एट्टी टाइम हो गया, और ये क्या हो गया मुझे <coughs> स्पीड। बिल्कुल इजी क्वेश्चन, मैंने कोई छेड़छाड़ नहीं की फालतू के इस क्वेश्चन में। क्लियर? देखिए कितना हुआ, 100 टाइम्स पे गया तो टेन बाई एट यानी कितना five by four is equal to कितना स्पीड, ये कितना आ गया five by four kilometre per hour मेरी क्या आ गई स्पीड। अब वो क्या कह रहा है, माय न्यू स्पीड, मैं यहीं पे निकाल लेता हूँ न्यू स्पीड ओल्ड स्पीड कितनी है, फाइव बाय फोर, न्यू कितनी होगी इसका ढाई गुना यानी कितना, पाँच बटा, तो मल्टीप्लाई मत करो, कट जाना ये। क्लियर। तो distance is equal to speed into time. देखो डिस्टेंस कितना है, अब ध्यान रखिएगा हजार किलोमीटर है मेरा, फोर्टीन हंड्रेड नहीं है, बच्चे इसी से करके गलती करते हैं। पूरा क्वेश्चन पढ़ो, सबसे एंड में दिया वो उन्होंने। स्पीड कितने है, five by four into five by two. Clear है स्पीड। अब वो क्या बोला देखो नेक्स्ट क्या बोला, if he rest for sixteen hours a day and walk two point five kilometre. अब उसने सोलह घंटे रेस्ट किए तो एक दिन में कितना चला होगा, into eight into number of days, क्योंकि ये मेरे पास क्या आ गया टोटल टाइम। मुझे नहीं पता एक दिन में कि आठ, एक दिन में आठ चल रहा है, बट कितने दिन चल रहा है ये नहीं पता मुझे, तो नंबर ऑफ डेज ही मुझे निकालना है इसमें। क्लियर भाई। तो देखो चार दूनी आठ, पाँच दो सौ, और ये कितना आ गया चालीस। तो आंसर कितना है मेरा, option number C, forty days is the right answer. Clear. तो please like share subscribe the channel. जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं बच्चों। चलिए तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उम्मीद करता हूँ ये समझ आएगा आपको। <coughs> चलिए जी, ये HCS 2021 का क्वेश्चन है हमारा। A man takes 50 minutes to cover a certain distance at a speed of 6 km per hour. <coughs> If he walks with a speed of 10 km per hour, he covers the same distance in. बहुत ही लाजवाब प्रश्नों में से, इंपॉर्टेंट तो नहीं कहूँगा ज़्यादा, बट हाँ थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इस क्वेश्चन में झलक रहा है, उस झलक को हमें पकड़ना है ज़रा सा। देखो, <coughs> a man takes 50 minutes to cover a certain distance at a speed of 6 km per hour. देखो भाई, अगर मैं डिस्टेंस की बात करूं, स्पीड इंटू टाइम, डिस्टेंस मुझे पता नहीं, स्पीड कितनी है मेरी 6 किलोमीटर पर आवर, और टाइम कितना देखो 50 मिनट। अगर मैं बात करूं एक आवर में कितने मिनट, 60 मिनट। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बता दूं साथ में आपको, यानी 60 मिनट का एक आवर बोलोगे आप, सो एक मिनट का कितना टाइम होगा भाई, एक बटे साठ आवर। तो यहाँ पे कितना दिया मुझे 50 मिनट, तो 50 मिनट का क्या होगा आपके पास <coughs> 50 बाई सिक्सटी आवर। अगर मैं डायरेक्टली बताता तो आपको शायद ना समझ आता, बट अब आप भूलेंगे नहीं कि अगर मैं बात करूं मुझे किसी मिनट को, जैसे हम बात करूं दो मिनट, दो मिनट को मुझे आवर में कन्वर्ट करना तो मैं क्या करूंगा, दो बटे साठ कर दूंगा उसे, जो मेरी बेसिक यूनिट है। क्लियर। तो भाई ये कितना हो गया पचास बटे साठ, तो ये कितना आ गया <coughs> सबसे पहले टास्क ये था मेरे पचास पाँच किलोमीटर मुझे क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है। If he walk with the speed of ten kilometre per he cover the distance in, इसका मतलब क्या कह रहा है कि अगर वो दस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चले तो सेम डिस्टेंस को कितने टाइम में कवर कर देगा। तो सबसे पहले टास्क मेरा क्या था, मुझे डिस्टेंस तो फाइंड आउट करना था, वो मैंने फाइंड आउट कर लिया। तो डिस्टेंस स्पीड इनटू टाइम, तो डिस्टेंस कितना आ गया मेरे पास, फाइव किलोमीटर, स्पीड कितने टेन और time. So one by two hour, one by two hour का मतलब कितना हुआ <coughs> आपका आधा घंटा, यानी कितना, ऑप्शन नंबर सी तीस मिनट। तो please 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 students like share and subscribe the channel as well as the video, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्या पता कोई बच्चा इस क्वेश्चन के सोल्यूशन का वेट कर रहा हो, उसे ना अच्छे से मिल रहा हो, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, भला कीजिए किसी का शेयर करके। क्लियर? मैं मेरी कोई इसमें वो नहीं है, आप नहीं करोगे जब भी चलेगा, मेरे व्यूज़ बढ़ नहीं है। कोई मैथ हम पता है हम क्वालिटी का पढ़ा रहे हैं, अच्छा पढ़ा रहे हैं, बट क्या पता किसी ज़रूरतमंद के पास ये वीडियो पहुंचे, वो काफ़ी समय से इस क्वेश्चन को लेके विचलित तो परेशान हुए किसी भी क्वेश्चन को लेके, तो प्लीज़ फॉरवर्ड करते रहिए, ठीक है। चलिए, <coughs> क्योंकि आज आप किसी का भला करोगे भाई, डेफिनेटली आपका भी कभी ना कभी भला होगा, ठीक है। अगेन ये भी मेरे पास एच सी एस दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? Two trains length of one thirty metre and one one ten metre run on a parallel track, मतलब वो पैरेलल ट्रैक्स पे चली हुई हैं। When running in same direction faster train crosses slower train in twenty seconds, मतलब जब वो एक दूसरे के साथ चल रही हैं। मैंने आपको दो केसेस बताए थे, रिलेटिव वेलोसिटी इनटू टाइम, है ना। जब सेम डायरेक्शन में हो तो माइनस कर दीजिए, जब ऑपोजिट डायरेक्शन में हो तो ऐड कर दीजिए। ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है बस, क्लियर। चलिए जी, अगर मैं केस वन की बात करूं, कौन सी डायरेक्शन है, running in the same direction. When running in same direction faster train crosses slower train twenty minutes. देखो लेंथ ऑफ ट्रेन वन कितना है, एक सौ तीस metre, length of train two कितना मेरे पास, एक सौ दस metre. Run on parallel track, तो भाई distance is equal to relative velocity into time. ये मीटर पर सेकंड में ही दे दो, मैं मीटर पर सेकंड में मान लेता हूँ एक सौ तीस प्लस एक सौ दस कितना हो गया, दो सौ चालीस is equal to relative velocity कितनी है बेटा मेरे पास पता नहीं, बट जो मैंने माना लेट स्पीड मैंने मान ली एक्स एंड वाई, और वो भी किसमें <coughs> मीटर पर सेकंड में, क्लियर है। तो आपके पास रिलेटिव वेलोसिटी इनटू टाइम है। अब मेरे को क्या दिया है, दो सौ चालीस is equal to relative velocity into time. अब मेरे पास क्या है, देखो ऑपोजिट डायरेक्शन में, यानी एक्स माइनस वाई, और मैंने माना भाई एक्स ग्रेटर देन वाई है, दो चीज़ों का ध्यान रखो जरा, क्लियर। ये आपको बताना भी पड़ेगा, ठीक है। और ये कितना आ गया आपके पास, ट्वेंटी, तो एक्स माइनस वाई कितना आ गया मेरे पास, ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड।
एक्स माइनस वाई कितना आ गया, 12 मीटर पर सेकेंड। क्लियर। नेक्स्ट मेरे पास क्या, distance is equal to relative velocity into time. अब दूसरे केस को मैं कंसिडर करूंगा, इजीली कंसिडर हो जाएगा। देखिए, when running in opposite direction their speed, uh, their speed they passes each other complete in 12 seconds। देखो टोटल डिस्टेंस तो मैंने बताया था सेम रहना है, 240 is equal to x plus y into कितना हो गया बेटा 12, तो ये कितना आ गया 20, एक्स प्लस वाई कितना है। <coughs> यहां तक बताओ समझ आई बात, आनी भी चाहिए, इजी था। क्लियर। उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे से आपने नोट भी कर लिया होगा और समझ भी आ गया होगा। थोड़ा सा भाई रास्ता बना लें इसके लिए और लिखने के लिए। चलिए देखो, <coughs> मेरे को दिया x minus y is equal to twelve and x plus y is equal to twenty. मैं पहले दोनों को ऐड करता हूँ, मैंने ऐड किया तो वाई वाई कैंसिल, तो two x is equal to twelve plus twenty is how much, thirty two, तो एक्स कितना आ गया 16 मीटर पर सेकेंड। क्लियर। तो मेरे पास 16 मीटर पर सेकंड एक ही है, मैं लगा सकता हूँ बट मैं फिर भी क्रॉस चेक करूंगा दूसरे वाला। यहाँ पुट कर दो 16 plus y is equal to twenty, तो वाई कितना आ गया 20 minus of 16, 4 metre per second. Option number B बिल्कुल सही था। क्लियर। सो इस तरह के क्वेश्चन बड़े पेशेंसली कर रहे हैं आपने, बिल्कुल भी जल्दी नहीं मचाने, क्योंकि यहाँ पे हल्के से कैलकुलेशन मिस्टेक भारी पड़ सकती है अपने को। क्लियर, नोट कीजिए फटाफट। <coughs> सॉरी। चलिए चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा नए लेवल का क्वेश्चन है तो इसको हम इजीली करेंगे। क्या दिया है, the speed of a car increases by 2 kilometre every 1 hour, मतलब हर बार 2 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से गति बढ़ रही है। If the distance travel in first hour was 35 kilometre, what was the total distance travel in 12 hours. करिए कैसे करेंगे। देखो इसका मतलब क्या है कि पहले स्पीड क्या थी 35, फिर क्या थी 37, फिर 39, उसके बाद कितना, ये 12 टाइम्स हुए। <coughs> वो कह रहे बता दो, जरूरी थोड़ी ना है 12 हो, कुछ भी हो सकते हैं। तो ये आपके पास हुई एपी, क्योंकि कॉमन डिफरेंस सेम है आपके पास, 37 दो उनतालीस, पैंतीस दो सैंतीस, उनतालीस दो इकतालीस, ऐसे कर करके आपको 12 टाइम्स जाना है। तो सम ऑफ एपी क्या होता है, N by two into two A plus N minus one into D. अब एक एक करके मैं डिफाइन कर देता हूँ कौन सी चीज़ क्या था कि आपको याद रहे। एन होगा number of terms, number of times ऐसे लगा लो। ए आपके पास है फर्स्ट टर्म, डी आपके पास है <coughs> ये है भाई आपके पास सारा कुछ, ठीक है। तो एन कितना है, बारह बटे दो, two into of thirty five plus twelve minus दो और सॉरी ट्वेल्व माइनस वन, और कॉमन डिफरेंस कितना है दो, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये कितना हुआ छः, छः इंटू ऑफ सत्तर प्लस बाईस, सिक्स इंटू ऑफ नाइन्टी टू, तो कितना हो गया फाइव फिफ्टी टू किलोमीटर पर आवर, और sorry kilometre, option number C. Yes, तो ऐसा क्वेश्चन अभी तक आपको पूछा नहीं गया बेटा, पूछा जाए तो आप इजीली कर पाएंगे। नए थोड़े टर्न का क्वेश्चन था, तो please like share and subscribe. Clear. चलिए let us move on to the next question. <coughs> चलिए भाई बहुत अच्छे क्वेश्चन है, दो तीन क्वेश्चन है सेम उसके हैं, हम बड़े आसानी से करेंगे इनको विदाउट किसी फॉर्मूला को लगाए। हाँ बेसिक जो फॉर्मूला है वो तो हमें यूज़ करना है, बट शॉर्ट ट्रिक से करेंगे इसे हम, हम इसे किसी एक्स वाई जेड में नहीं लेके जाएंगे, इक्वेशंस नहीं बनाएंगे बेसिकली हम इसमें। क्लियर। क्या दिया, a man reaches his office twenty minutes late if he walks from his home at three kilometre per hour, कि अगर वो तीन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से घर से निकलता तो बीस मिनट भाई लेट पहुंच रहा है, ठीक है। And reaches thirty minutes early if he walks four kilometre per hour, और तीस मिनट जल्दी पहुंच रहा है अगर चार किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से वो चलता है। तो देखो बड़ा आसान क्वेश्चन है। ये कितना है थ्री किलोमीटर पर आवर, और ये कितना है फोर किलोमीटर पर आवर, ठीक है। मैंने माना <coughs> तीन और चार का एलसीएम ले लो, मैंने माना भाई टोटल मेरे पास डिस्टेंस ना, मैंने स्पीड का एलसीएम लेके डिस्टेंस मान लिया, let total distance, let total distance मैंने मान लिया ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे अगर आप distance is equal to speed into time लगाओगे तो twelve is equal to three into time one, तो टाइम वन कितना आ गया आपके पास फोर आवर, ठीक है। इसी तरीके से टाइम टू कितना आएगा ट्वेल्व बाई फोर यानी कितना थ्री आवर। ये समझ आया? समझ आना भी चाहिए इजीली, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में समझो कंडीशन क्या दिया, what the condition question is talking about. Question कह रहा है आपको यहाँ पे पहुंचना था जीरो मिनट पे, बट पहले केस में आपने क्या किया, बीस मिनट लेट आए इस पोजीशन पे। सेकंड केस में क्या हुआ, आप तीस मिनट जल्दी आए। तो क्या दोनों कंडीशन के बीच में पचास मिनट का डिफरेंस है? बस ये आपको ध्यान रखना है। इस तरीके से छोटा सा लाइन चार्ट बना लें ताकि आपको इजीली पता चले क्वेश्चन में है क्या। तो यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे कितना है, यहाँ पे एक आवर और आप कहो भाई साठ मिनट का डिफरेंस है, ठीक है। इसके बाद क्या दिया क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली कितना है, पचास मिनट का, यानी एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, पचास बटे साठ, यानी कितना फाइव बाई सिक्स टाइम्स। इसका मतलब मेरा डिस्टेंस भी क्या होगा, फाइव बाई सिक्स टाइम्स, छः दूनी बारह, पाँच गुना दो कितना हुआ, दस kilometre. Option number D is the right hour, clear, और sorry right answer. So option number D मेरा बिल्कुल सही उत्तर है बच्चों इस प्रश्न का, क्लियर। तो प्लीज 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 वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। <coughs> जल्दी से करिए जरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। <coughs> चलिए, Akash leaves Mumbai at six A M and reaches Bangalore at ten A M. Prakash leave, sorry Prakash leaves Bangalore at eight A M, reaches Mumbai at eleven thirty A M. Then the time do they meet each other. देखो अगर मैं सबसे पहले टाइम की बात करूं, ये मेरे पास है आकाश और ये मेरे पास है प्रकाश। <coughs> देखो आकाश ने क्या किया, छह से लेके दस बजे तक, यानी चार घंटे लगे, फोर आवर लगे। और प्रकाश की बात करें तो भाई कितना टाइम लगा, आठ साढ़े ग्यारह, यानी थ्री पॉइंट फाइव आवर, ठीक है जी, टाइम लगा। मैंने माना let distance is fourteen kilometre, है ना, थ्री पॉइंट फाइव का मैंने कोई मल्टीपल उठा लिया छोटे वाले का, ठीक है। सो भाई मेरे पास स्पीड वन कितनी आएगी, अगर आप ध्यान से देखोगे तो fourteen, speed one into time one, so fourteen is equal to four into time one, तो ये कितना आ गया फोर्टीन बाय फोर, यानी कितना थ्री पॉइंट फाइव। और स्पीड टू कितनी आएगी, fourteen is equal to three point five into time two, तो ये आ गया फोर। इसका मतलब अगर आपके पास डिस्टेंस कांस्टेंट है, देखो डिस्टेंस is equal to speed into time. अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है तो स्पीड कितनी आ गई, 3.5 और 4। यानी अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है तो speed is inversely proportional to time and time is inversely proportional to speed. ये बात ध्यान रखो थोड़ा सा, क्लियर। सो अब वो क्या कह रहा है, मैंने माना टोटल डिस्टेंस भाई कितना है, 14 किलोमीटर। ये मुंबई हो गया मेरा, ये बेंगलोर। देखो मेरी बात सुनो, मुंबई से जो चला है वो आकाश चला है। कितने बजे चला बेटा? मुंबई से आकाश चला है छह बजे, है ना, सिक्स ए एम, यानी आठ बजे तक सिर्फ और सिर्फ यही चल रहा है। आठ बजे तक यही चल रहा है। एक घंटे में कितना चल रहा है, 3.5। दो घंटे में कितना चलेगा, 7 किलोमीटर चलेगा। एक घंटे में 3.5 चल रहा है, दो घंटे में 7 चलेगा। इसका मतलब रिमेनिंग डिस्टेंस कितना है मेरा, 14। वो किसको चलना है, इन दोनों को, यानी कितना, relative velocity into of time. ये समझो, समझ आई बात। उसने क्या बोला कि आपके पास क्या है बेटा, <coughs> छह से लेके आठ बजे तक सिर्फ सिर्फ आकाश चल रहा है, तो आकाश चल रहा है तो चलने तो क्या फर्क पड़ रहा है। तो 14 होपफुली दिख रहा होगा बिल्कुल जी। ये कितना हुआ, आ, चार सात सेवन पॉइंट फाइव इंटू टाइम, तो ये कितना हो गया फोर्टीन बाय, ओ सॉरी फोर्टीन क्यों सेवन, फोर्टीन क्यों सेवन आएगा अब, फोर्टीन क्यों आएगा जी, सेवन आएगा अब तो सेवन। तो ये कितना आ गया सेवेंटी बाई सेवेंटी फाइव, यानी कितना फोर्टीन बाई फिफ्टीन। अभी बताया था किससे मल्टीप्लाई करो, चार से, तो कितना होगा छप्पन बटे साठ, यानी कितना आठ बजे के बाद छप्पन मिनट, यानी कितना <clears throat> आठ बज के छप्पन एम। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आ जाए तो मुझे कोई हैरानी नहीं होगी, क्योंकि अपकमिंग टाइम का क्वेश्चन हो सकता है आपका। क्लियर? तो please like channel subscribe the channel. और इस बात को याद रखिएगा कि अगर टाइम आपके पास कांस्टेंट है या टाइम आपके पास ऐसा आ रहा है रेशो में, तो स्पीड उसका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। आपने सिर्फ इनको क्रॉस करके लिख देना कब, जब डिस्टेंस कांस्टेंट होगा स्टूडेंट्स। क्लियर? चलिए भाई, <coughs> a man travelling from the village to the post office at the rate of 25 kilometer per hour and walk back at the rate of 4 kilometer per hour. If the whole journey took 5 hour 48 minutes, find the distance of post office from the village. इस क्वेश्चन का आंसर ना मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा आप लोग, जब वीडियो को देखें उसके बाद। देखो क्या कह रहा है वो, पहले कितने से चल रहा है, 25 किलोमीटर पर आवर से गया, वापस कितने से आया। जब भी दो स्पीड हो मेरा दिमाग सिर्फ ऐसे चलना चाहिए कि इनका एलसीएम ले लो, कितना आ गया। मैंने माना भाई डिस्टेंस मेरे पास 100 किलोमीटर है, लेट <coughs> डिस्टेंस कितना आ गया, 100 किलोमीटर आ गया। अगर मेरे पास टाइम वन की बात करूं, अब मैं करके दिखाऊंगा, पच्चीस सौ बटे पच्चीस कितना हो गया, 4 आवर। टाइम टू कितना आ गया, सौ बटे चार कितना आ गया, 25 आवर। यहाँ पे टोटल टाइम कितना आ गया, चार प्लस पच्चीस यानी कितना, Twenty nine hours. According to question कितना दिया है, फाइव प्लस फोर्टी एट बाई, बिल्कुल सही, सिक्सटी, बारह चौके अड़तालीस, बारह पंजे साठ, यानी कितना उनतीस बटे पाँच। मेरा आ रहा है इतना, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितना दिया हुआ है उनतीस बटे पाँच, तो इसको क्या करो, ये क्या एक्चुअली में क्या होगा वन बाय फाइव टाइम्स, तो definitely it will be one by five times. तो answer is option number C, twenty kilometre is the right answer. Clear? चलिए, तो please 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 like share and subscribe the channel as well as the video. चलिए, जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया था students, HCS prelims fast track batch है आपका बेटा, ये है आपके पास लाइव बैच है, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों में अवेलेबल है। आपके पास सिर्फ और सिर्फ इसके भी थर्टी फाइव थाउजेंड है और आपका एक लिमिटेड टाइम के लिए ये इसमें रजिस्ट्रेशन ओपन है, 75 डेज का आपका कोर्स होगा ये। क्लियर? मैं भी बताऊँ तुम्हें क्या क्या मिलने वाला है, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों क्लासेस है, I told you earlier. आपके पास सी सेट का बैच है, इसके अंदर सी सेट की क्लासेस है, पीडीएफ नोट्स है अंदर, आपके पास टेस्ट है और इसमें मेंटरशिप है। तो प्लीज़ आज अवेल कीजिए, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Please like share and subscribe the channel as well as the video. Thank you.